ओ अच्छा, हाँ, आज का क्लास बिल्कुल बच्चे बिल्कुल बेसिक से। एक काम करना, जहाँ मैं टेबल पे कॉपी कर लेता ना उसको, ठीक है। आज का क्लास बिल्कुल बेसिक से। हमने कहा आपसे बहुत सिंपल कहानी, सिंपल बातें करी। आज आपसे रूबरू बातें करूंगा, कोई पीपीटी सीपीटी नहीं। आज का क्लास पीपीटी नहीं होगा। आज का क्लास बोर्ड पे सीधा eye contact to eye contact होगा। तो सारे बच्चे, जितने बच्चे देख पा रहे हो, जल्दी से लाइक करके और आगे बढ़ के मुझे बताओ कि आज सीखने का मूड है तो बोलो यस सर। आज Dharmendra sir is back, Dharmendra sir फिर से वापिस आ गए हैं आपके लिए। तो सारे हिंदुस्तान में हर बच्चों को क्रांति फैलाओ। मैंने आपको जगाया, आप पूरे हिंदुस्तान को जगा दो। अब मैंने आपको सिखाया, आप पूरे हिंदुस्तान को जगा दो कि Dharmendra sir is back, Dharmendra sir वापिस आ गए हैं। आज के इस मोड में Dharmendra Sir फिर से एक बार तूफान मचाने आ गए। मैं क्या कहता हूं, रख तू राह पर दो चार ही कदम मगर जरा तबीयत से, रख तू राह पर दो चार ही कदम मगर जरा तबीयत से, मंजिल खुद ब खुद चलकर तेरे पास आएगी। अरे हालात का रोना रोने वाले मत भूल कि तेरी तकदीर ही, तेरी तदबीर ही तेरी तकदीर बदल पाएगी। इसलिए अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो कभी निराश मत हो, हताश मत हो। आप बताओ, मैं आपसे लिखा हूं थंबनेल पे कि लड़का, लड़का का अंग्रेजी क्या होगा? हर बच्चा कहता है बॉय मतलब लड़का। बोलो, पढ़ते हो ना? आप कहते हो कि बॉय मतलब लड़का, हर बच्चा पढ़ता है। लेकिन अब अगर English सीखना चाहते हो, छोटे छोटे बच्चे को, बड़े बड़े बच्चों को सिखाना चाहते हो अंग्रेजी, तो ऐसे नहीं, एग्जाम पास करवाना चाहते हो, एग्जाम, मैं कहता हूं एग्जाम पास कराना है, एसएससी पास कराना है, चाहे यूपीएससी पास कराना, राइटिंग स्किल सीखना हो, चाहे कोई भी चीज सीखना हो ना, तो आप पहले सीखो। मैंने सिंपल अगर बोला आपसे, लड़का छोड़ो, यहीं पे लिखा हुआ है, हमने बोला कि यह एक लड़का है, सिंपल समझो, यह एक, एक छोड़ो, हमने बोला यह लड़का है, हमने बोला यह लड़का है, समझना बढ़िया से। हमने बोला कि लड़का, लड़का जो है, लड़का चोर है, वो लड़का चोर है, लड़का चोर है, हमने बोल, हमने बोल दिया, समझा गौर से, हमने यह लड़का है, सिंपल लड़का, लड़का चोर है, ये सेंटेंस लिखा मैंने। अब सेंटेंस बोल दिया, यह वाला कॉपी नहीं, मेरे टेबल पे एक मोटा कॉपी रखा होगा प्लेन फालतू का, तो हमने बोला सिंपल सा, सुना गौर से बेटा, सारे बच्चे पहले लाइक करो, ऐसे मुझे मजा नहीं आ रहा। यस, आप लाइक किया आपने, फटाफट देखो लाइक किया। अब सारे बच्चे लाइक करने के साथ एक बार अंग्रेजी बोलो, हम लड़का बॉय, तो गलत गलत, क्यों? यह लड़का है, हमने बोल दिया this is boy, गलत गलत, लड़का चोर है, हमने बोल दिया बॉय is thief, गलत गलत। अब देखो हमने बोला यहाँ पे बॉय थीफ, लड़का चोर है, सब गलत। अब कॉन्सेप्ट उठता है कि अंग्रेजी आएगा कैसे, अंग्रेजी सीखोगे कैसे, जड़ कहां English का है, English का जड़ कहां है। अब English का जड़ कहां है उस पर हम लोग काम करेंगे, उस पर सीखेंगे English का आखिर जड़ कहां है, English का शुरुआत कहां से होता है। मेरे दोस्त मामला क्या है वो समझिए। हमने कहा लड़का, इसको यहीं छुपा दिया। तो सबसे पहला चीज आज से क्या सीखना है वो समझिए। आपको आज से आपको सीखना है, ओके क्या आ रहा है बच्चे को, रुको एक मिनट, यस हम वो लड़का, तो आज के बाद अगर सही करना है तो आपको लिखना है लड़का का अंग्रेजी क्या लिखोगे बाबू, लिखना आज के बाद ए बॉय या लिखना the boy. पूछो क्यों, पूछो क्यों, पूछो। पूरे हिंदुस्तान में कोई नहीं बताएगा धर्मेंद्र सिवा, मैं बता रहा हूं। आपको ध्यान देना है कि दुनिया का कोई भी नाउन यदि कॉमन नाउन हो, क्या कहा, दुनिया का कोई भी नाउन यदि कॉमन नाउन हो तो कॉमन नाउन बिना आर्टिकल का यूज नहीं होता है। यानी बॉय से पहले आर्टिकल ए लगाओ चाहे द लगाओ, लगाना ही पड़ेगा। कितना सिंपल है, यह लड़का है, तुम बोल दिया this is boy, गलत, बोलना पड़ेगा this is a boy, this is a boy, तब सही होगा। लड़का चोर है तो बोलना पड़ेगा the boy, the boy is a thief, the boy, क्योंकि चोर भी हो गया कॉमन नाउन, तो the boy is a thief, the boy is a thief. कितना सिंपल है, है ना। चलो आप मुझे बताना, इतना सिंपल सेंटेंस भी अगर नहीं बन पाता है, नहीं सीख पाते हो तो अंग्रेजी में दिक्कत है। स्वीकार करो इस चीज को, the boy is a thief, लड़का चोर है। अब the boy कहां से आ गया सर, कहां से द लगाएंगे आर्टिकल सर? तो बेटा ये द नहीं है, पर लाइक करो, बात करता हूं आपसे, लाइक करो। आज सिखाने के मूड में आ गया हूं, आज मेरा मूड सिखाने का है। Dharmendra Sir is back, आज धर्मेंद्र सर आ चुके हैं, आप धर्मेंद्र सर तूफान मचाने वाले हैं, आ चुका हूं। English में तूफान दंगल होगा, अब English में दंगल होगा, अब ऐसे काम नहीं चलेगा। अगर दंगल झेलना है तो शुरू हो जाओ। यहां पे क्या कहा, the boy is a thief, लड़का चोर है। बात समझ में आया? अब देखो हमने कहा, सुना गौर से, अरे सुनो, हमने कहा राजा, क्या लिखा भाई, राजा। आप बताओ, बोलो राजा अंग्रेजी क्या होता है? तुम कहोगे सर किंग मतलब राजा, बचपन से पढ़े हैं, हर किताब में लिखा रहता है किंग मतलब राजा। गलत, क्यों भाई? सही लिखो, राजा कॉमन नाउन है। कौन सा नाउन? कॉमन नाउन। और कॉमन नाउन जहां कहीं भी आएगा बिना आर्टिकल का नहीं आएगा। तो राजा का अंग्रेजी होगा ए किंग। क्या होगा? ए किंग। आगे देखो गौर से समझो, पहले हमें लिखा हिंदी राजा है, राजा है, है है वर्ब, और वर्ब हमेशा होता है ऑब्जेक्ट से पहले, तो राजा होने को कर रहा है, बोल दिया is a king, is a king. अगर आगे बोलना हो तुमको कि वहां एक राजा है या एक राजा है, तो बोलना पड़ेगा देयर इज अ किंग, क्योंकि देयर सेंटेंस इज अधूरा नहीं आता, इसलिए इसको देयर बोलते हैं इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट, इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट। अब हमको बोलना है कि राजा ईमानदार है, जल्दी से आ जाओ बच्चे, कहां ध्यान है, राजा ईमानदार है, राजा ईमानदार है। अब बोलो इसका अंग्रेजी क्या हो, जल्दी बोलो फटाफट, कमेंट करो, ऐसे नहीं आज सिखाऊंगा, आज मैं सिखाने के मूड में हूं। राजा ईमानदार है, जल्दी से। कोई बच्चा कहता बेसिक नहीं आता है, Dharmendra Sir के रहते तुमको बेसिक नहीं आएगा, मैं सिखाऊंगा। हम हुंकार मचा दो पूरे हिंदुस्तान में, राजा ईमानदार है। सेंटेंस नहीं पढ़ा रहा हूं, ट्रांसलेशन नहीं पढ़ा रहा हूं, English सिखा रहा हूं। English का जड़ कहां है? कल, कल सुबह नौ बजे, साढ़े नौ बजे आ जाना इसी चैनल पे, सुबह साढ़े नौ बजे पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाऊंगा, बताऊंगा क्या होता है पार्ट्स ऑफ स्पीच, क्या होता है नाउन। कल पढ़ाऊंगा सुबह साढ़े नौ बजे, कहीं जाना मत, भटकना मत, इसी चैनल पर, इसी यूट्यूब पर मैं आऊंगा सुबह के साढ़े नौ बजे। कल भी परसों भी भूलना मत टाइम, कल, कल मतलब टुमारो, बुधवार के दिन कल, ठीक है। अभी फिलहाल बोलो राजा ईमानदार, जल्दी बोलो फ्रांसिस का कौन बना रहा है? लाइक तो किया ही नहीं मेरे दोस्त, लाइक तो करो, मजा आज मुझे ना, अभी तक लाइक नहीं किया तुम बताओ कैसे काम चलेगा। लाइक करने से क्या होता है पता है क्या? गुरु दक्षिणा मिलता है। मुझे लगता है तुम सब देख रहे हो, तुम सब सीख रहे हो, तुम सब पढ़ रहे हो। देखो ना अभी तक तो लाइक तुम्हें नहीं किया है, कहां गया तुम? यस नूतन कुमारी, नूतन, ब्रजेश, निशु, फटाफट देखो, राजा ईमानदार है, कहां ध्यान है? राजा ईमानदार है। कल मेरा एग्जाम है सर, सुबह साढ़े नौ बजे आ जाना। राजा ईमानदार, जल्दी बोलो फटाफट। The, the king is honest, a king is honest, the king, ध्यान देना ए और द में क्या अंतर है। बहुत बच्चा बनाया है a king is honest, yes. बहुत बच्चा बोला है आ किंग इज ऑनेस्ट, कुछ लड़का बोला है द किंग इज ऑनेस्ट, कुछ लड़का बोला है ए किंग इज ऑनेस्ट, कुछ लड़का बोला है द किंग इज ऑनेस्ट। हम किसको सही माने? तो पहला वाला सेंटेंस गलत होगा, दूसरा वाला सही होगा। पूछो ऐसा क्यों हुआ सर, ये गलत क्यों हुआ, ये सही क्यों हुआ? वजह क्या है देखो, क्योंकि राजा ईमानदार है, राजा निश्चित है। अब कोई पूछे कि सर ए एंड द में क्या अंतर है, ए और द में क्या डिफरेंस है, तो ए का मतलब अनजान, हम बोल रहे हैं ईमानदार। तो जो चीज जानकार है वही तो ईमानदार है। जब तक हम किसी को जानते ही नहीं, जब तक किसी के बारे में आइडिया ही नहीं है, तो कैसे ईमानदार?
मेरी बात समझ रही हो? गंगा, गंगा मेरी बात सुन रही हो? तो जब तक हमको नहीं पता है, जैसे मैंने कहा कि गंगा खूबसूरत है, तो गंगा खूबसूरत है तो गंगा के बारे में पता है ना हमको, सुंदर कौन है? गंगा। तो जिसके बारे में पता है तो वो है निश्चित, और जो नहीं पता वो अनिश्चित। तो जो चीज अनजान हो उसके साथ ए लगाएंगे, और जो चीज जानकार हो वहां पे आर्टिकल द लगाएंगे। तो यहां पे हो गया आ किंग, अनजान हो गया तो गलत हो गया। The king ईमानदार है, निश्चित है तो द लगा दिया। तो राइटिंग स्किल्स, English में राइटिंग सीखना हो, English में स्टाइल सीखना हो तो ये स्टाइल आपको अपनाना पड़ेगा। English का जड़ यहीं शुरू होगा, यहां से बाहर बेसिक कहीं नहीं होगा। English सीखना चाहते हो ना, सिखाऊंगा, देखो गौर से, बहुत सिंपल सा समझ, देखो बहुत सिंपल सा। हमने बोला कलम, क्या बोला बेटा? कलम। आज सीखो, आज English हर बच्चे को सिखाऊं कलम। अब बताओ अंग्रेजी क्या होगा? पहले मुझे बताओ आप सब बच्चे, सारे बच्चे, नाउन का बेसिक ज्ञान है? आप बोलो, नाउन का जड़ आता है? एक याद रखना आज बात, इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी पर, धरती पर जितना चीज है सब नाउन है। कहोगे हम तो किताब में पढ़े हैं सर कि noun is the name of person, place, thing और एनिमल। काट दो, उल्टा पुल्टा मत पढ़ो, कॉन्सेप्ट क्लियर करो। इस पृथ्वी पर जो भी है सब नाउन है और सब पिक्चर है। तुम जो भी बोलो तुम्हारे दिमाग में फोटो होगा। बिना इमेज के, बिना पिक्चर के तुम एक सेंटेंस बोल नहीं पाएगा। अगर बोलता है तो बोल के दिखा। बोलो कलम बोलते हो, तुम मैंगो बोलते हो, आम बोलते हो, मैंगो बोलते हो, पिक्चर है कि नहीं? एप्पल बोलते हो, पिक्चर है कि नहीं? जल्दी बोलो, है ना? तो जिसका भी पिक्चर बनता हो, जिसका फोटो बनता हो, जिसका इमेज बनता हो, वो सारा का सारा नाउन कॉमन नाउन कहलाता है। जल्दी बोलो, समझ में आया कि नहीं आया? उसे कॉमन नाउन कहते हैं मेरे दोस्त, उसे कॉमन नाउन कहते हैं मेरे भाई। आज एक भाई दूसरे भाई को सिखा रहा है, एक दोस्त दूसरे दोस्त को सिखा रहा है। मैं हिंदुस्तान में हर बच्चे को सिखाना चाहता हूं, चाहे वो बच्चा पढ़ना चाहता है नहीं, मैं चाहता हूं अंग्रेजी सिखा दूं उसे। इसलिए आपको सिखाने के मोड में आया हूं, सिखाने के मूड में आया हूं। तो बताइए, मैंगो है, एप्पल है, कॉमन एक नाउन है। ये दुनिया का कोई भी नाउन जिसका पिक्चर बनता हो, जिसका इमेज बनता हो, दुनिया का सब नाउन कॉमन नाउन कहलाता है। बोलो याद हुआ? अब जल्दी बोलना, मैं पूछूंगा तुम जवाब देना यस या नो में। बोलो काउ, बोलो काउ, कौन सा नाउन कॉमन नाउन है? काउ, सीओ डब्ल्यू काउ है कॉमन नाउन? जल्दी बोलो काउ। बोलो एलिफेंट, फोटो बना, फोटो बना, कॉमन नाउन। बोलो बिल्डिंग, कौन सा नाउन? कॉमन नाउन। बोलो mobile phone, common noun. Horse, common noun. Pen, common noun. Copy, common noun. Table, common noun. हर चीज कौन सा नाउन? कॉमन नाउन। जिसका भी इमेज, जिसका भी फोटो दिमाग में बनता है उसे बोलते हैं कॉमन नाउन।
जिसका भी फ़ोटो दिमाग में बनता है, उसे बोलते हैं कॉमन नाउन। याद हुआ? और वह कॉमन नाउन चाहे कुछ भी हो जाए, आर्टिकल ए लगाओ, एन लगाओ, द लगाओ, लगाना ही पड़ेगा। तो बोलो मैंगो का प्रयोग बिना आर्टिकल को होगा तो चाहे ए लगाओ चाहे द लगाओ, एप्पल का प्रयोग चाहे एन लगाओ चाहे द लगाओ, कलम का अंग्रेजी पेन चाहे ए लगाओ चाहे द लगाओ। अब अच्छी बात, अब बात पकड़ में आ गया सर, आ गया देखो बोर्ड पे। अब हमने कहा, सेंटेंस दिया कि गंगा, गंगा आम खाती है। यह सेंटेंस हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा बना सकता है, हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा बना सकता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कॉन्फिडेंस के साथ बनाए, मैं चाहता हूँ सीना ठोक के बनाए कि सही है कि गलत है। तीस सेकंड से काम नहीं चलेगा। अब दंगल होगा हिंदुस्तान में अंग्रेजी का, हिंदुस्तान में दंगल करूँगा। अब, अब देखो गौर से, गंगा आम खाती है, एसएस एग्ज़ाम पास करवाऊँगा, सीडीएस पास करवाऊँगा, यूपीएससी पास करवा दूँगा, चाहे जो भी होगा, अब एग्ज़ाम यहाँ से बाहर नहीं होगा। गंगा आम खाती बनाओ अंग्रेजी, गंगा इट्स में देखो कौन लिख रहा है भाई, अखिलेश साहू, गंगा इट्स मैंगो, अखिलेश लिखा है, देखो अखिलेश लिखा है गंगा इट्स मैंगो। भाई साहब आपको राइटिंग स्किल सीखना है। अखिलेश जी, अखिलेश जी यहाँ पे देखिए आर्यन, यहाँ पे देखिए कौन है, प्रशांत पवन, प्रशांत प्रवन है जो लिखे हैं गंगा इट्स मैंगो। 90% लोगों ने लिखा है गंगा इट्स मैंगो। मेरे दोस्त ऐसे गलती ना करो मेरे भाई, अभी ना पढ़ाया था कि दुनिया का कोई नाउन अगर इमेज बनता हो, फ़ोटो बनता हो दिमाग में, इमेज फ़ोटो बनता हो, तो उसे बोलते हैं कॉमन नाउन, उसे बोलते हैं कॉमन नाउन। और कॉमन नाउन बिना आर्टिकल का यूज़ नहीं होता है। तो बोलो मैंगो का फ़ोटो बन रहा है, मैंगो का इमेज बन रहा है, लेकिन गंगा का इमेज नहीं बन रहा। क्यों भाई? क्योंकि Ganga is a proper noun. क्यों सर? गंगा नाम है, गंगा नदी का नाम है, गंगा व्यक्ति का नाम है, गंगा लड़की का नाम है, तो नहीं पता कैसी दिखती इमेज नहीं है, इसलिए गंगा के पहले आर्टिकल नहीं लगेगा, लेकिन मैंगो के पहले आर्टिकल लगेगा, क्योंकि बिना, बिना मैंगो आर्टिकल के आएगा ही नहीं, तो गलत हो गया सेंटेंस भाई साहब, क्योंकि मैंगो गलत है। सीखिए अंग्रेजी तब सिखाइए। आज मैं जाग गया हूँ, आज Dharmendra Sir बैक हो गए हैं फिर से एक बार, Dharmendra Sir इज बैक. बहुत दिन से मैं छुपा हुआ था, क्रांति नहीं फैला हुआ था, आज मैं क्रांति फैलाने के लिए वापिस आ गया हूँ। हिंदुस्तान में जवाब दो सबको, बोल दो कि Dharmendra Sir आ चुके हैं डेली रात को नौ बजे और बुधवार को आएँगे सुबह साढ़े नौ बजे, तो कल साढ़े नौ बजे सुबह आऊँगा, रेडी रहना। तो गंगा क्या बनेगा इसे भाई?
Ganga eats a mango, Ganga eats a mango. क्यों भाई? क्योंकि गंगा, आप कहोगे गंगा एक आम खाती है, अरे बाबले एक दो तीन चार नहीं होगा, एक दो तीन चार नहीं है, यहाँ पे आम, आम इज अ कॉमन नाउन, और कॉमन नाउन से पहले आर्टिकल आता है। अब पूछो क्यों आता है, यह बताऊंगा रेगुलर क्लास में, यह बताऊंगा मेन क्लास में, जब तुम आएगा मेरे साथ पढ़ने के लिए, जब तुम कल से क्लास में आएगा, कब? सुबह साढ़े नौ बजे आंख खुलते ही Dharmendra Sir दिखेंगे सुबह साढ़े नौ बजे, तब बताऊंगा तुमको कि क्या होता है English पार्ट्स ऑफ स्पीच। पढ़ाना छोड़ दूंगा अगर नहीं समझ में आया तो। तो गंगा इट्स मैंगो यहीं पे बोल दिया हमने, तुमसे पूछ रहा हूं, तुमसे जो बच्चा देख रहा उंगली, आम, आम सड़ा हुआ है, आम सड़ा हुआ है, बताओ अंग्रेजी, आम सड़ा हुआ है, बताओ फटाफट। अब बताओ अंग्रेजी का आम सड़ा हुआ है, जो बताएगा उसको कल का क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट घोषणा कर दिया। अभी बताओ, जो अभी लाइव में बता देगा आम सड़ा हुआ है इसका आंसर, उसको कल से जो बैच शुरू हो रहा है वह class free of cost, free of cost दे दूंगा। मैं चेक कर रहा हूं कमेंट, मैं कमेंट चेक कर रहा हूं, दो आम सड़ा हुआ, जवाब दो फटाफट, मजाक नहीं कर रहा, <laughs> मजाक नहीं, सीरियस जवाब दो। जो बच्चा बताएगा आम सड़ा हुआ है फटाफट। Bisu, Uday Ali, Abhishek, English, the mango was ripen, सड़ा हुआ है बोला हूं मैं, सड़ा हुआ, फटाफट कमेंट करिए। A mango is rotten, Himanshu Pandey, Himanshu ji थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है हिमांशु, सही से थोड़ा सा पीछे हैं हिमांशु, फटाफट जवाब दो, कमेंट कमान कमान, कौन दे रहा है? मुझे अभी आंसर नहीं मिल पाया है। यहां देखिए, a mango, the mango, English pronunciation sir. अब देखो गौर से क्या कंसेप्ट कह रहा है, मैं वापिस आ रहा हूं। आम सड़ा हुआ है, बोलो आम कॉमन नाउन है कि नहीं? पता है मैं क्या पढ़ा रहा हूं? बहुत बेसिक। पता है क्या पढ़ा रहा हूं? बहुत सिंपल, हर बच्चे को समझ में आए। आपको समझना है, आम सड़ा हुआ है, आम सड़ा हुआ का मतलब हुआ कि आम बर्बाद है, सड़ा हुआ है। सड़ना का अंग्रेजी रॉटन होता है, क्या होता है? रॉटन। लेकिन आम, मुझे ये बताओ कि निश्चित हुआ या अनिश्चित हुआ, जल्दी बताओ। आम निश्चित किया अनिश्चित? अनिश्चित ना ना ना, निश्चित। क्या हुआ? निश्चित। तो आम यहां पर निश्चित हो गया, तो आम का अंग्रेजी हो जाएगा द मैंगो। बहुत बच्चों ने सही किया है द मैंगो, बहुत बच्चों का सही है द मैंगो।
बहुत बच्चों का सही जवाब है द मैंगो, बहुत अच्छा जवाब। अब प्रश्न उठता है कि द मैंगो के बाद अब आम है सिंगुलर, तो the mango is, the mango is, और सड़ना का होता है rotten, the mango is rotten. और यह जवाब बिल्कुल सही जवाब है द मैंगो। जितने बच्चों का सही था क्लैपिंग कीजिए, अगर नहीं देख पाया तो कोई बात नहीं, बहुत सही जवाब है। और जिनको सही जवाब मिला है उन्हें डीएसएल द्वारा कॉल किया जाएगा। जिनका जवाब सही है, मैं दिखवा रहा हूं, जिनका सही जवाब होगा उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास दिया जाएगा। जिन बच्चों का सही जवाब हुआ होगा उन्हें चेक करके उन्हें कॉल किया जाएगा। आप अपना नंबर जो चल रहा है कॉल पे, अपना नंबर सेंड कर देना, आपको कॉल किया जाएगा और आपको free of cost class DSL के द्वारा दिया जाएगा। ठीक है, अब अगला कॉन्सेप्ट है द मैंगो इज रॉटेन। यह हुआ सही जवाब। जिन बच्चों का भी नहीं हुआ है, जिन बच्चों ने सही जवाब दिया है, हमने प्रॉमिस किया है उनको क्लास मिलेगा। आप मैं देख लूंगा कौन कौन बच्चे का हुआ है, मेरे पास सिस्टम है छानने का, छान लिया जाएगा, झूठ नहीं बोलना है, ठीक है। तो आपको जवाब का सही जवाब दिया जाएगा, आपको मैंगो, मैंगो नहीं <laughs> क्लास दिया जाएगा। अच्छी बात, बहुत अच्छा जवाब है आप सबों का और बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं। मुझे बस इतना बताइए जो आपसे पूछ रहा हूं, आज का क्लास क्या दुनिया का बेहतरीन क्लास लगा है? आपने सीखा क्या पढ़ते कॉमन नाउन? सुनो, जो कुछ मैं पढ़ा रहा हूं गौर से सुनो मेरी बात को, क्या मैं पढ़ाने जा रहा हूं। सबसे पहला चीज कि होता क्या है, सीखते क्या है कि ये जो ऐप है ना अपडेट हो गया है, ये ऐप पुराना वाला है, इसको आपको हटा देना है अपने मोबाइल फोन से और आपको यह फोटो वाला Dharmendra Sir वाला फोटो डाउनलोड करना है। ये फोटो वाला, ये न्यू है, न्यू ऐप लोगो है, इसको अपडेट हो गया है तो आप अपडेट कर लीजिए। नंबर दूसरा क्या काम करना है कि यह किताब है अमेजॉन पर मिलता है स्पोकन का, चार साल का मेहनत था, यह किताब चार साल निकाला हूं, किसके लिए? सिर्फ आप सब बच्चों के लिए। तो यह किताब आप सबों के लिए है। तो यह English का स्पोकन का बुक है रेड बुक के नाम से। यह किताब आप जरूर मंगवा लें अपने घर बैठे पढ़ने का प्रयास अमेजॉन से। जितना भी पढ़ा रहा हूं डीएसएल अचीवर ऐप पे पढ़ा रहा हूं, तो अचीवर ऐप, क्रांतिकारी ऐप, ये आपके पास होना चाहिए। दो ऐप हिंदुस्तान में है, दो क्रांतिकारी ऐप है। ये फाइव रेटिंग स्टार ऐप है, ये फाइव रेटिंग दीजिए। ये किताब आपके लिए बनाया गया है, जबरदस्त बुक है, इसको पढ़ने का प्रयास करिए, इससे बेहतर कोई किताब नहीं होता है। कल मैं बैच लेकर आऊं, कल उन्नीस अप्रैल है ना, है ना उन्नीस अप्रैल, तो उन्नीस अप्रैल को कल मैं बैच लेकर के आ रहा हूं साढ़े नौ बजे से उन्नीस अप्रैल को जीरो टू पॉइंट जीरो नाम से एकदम बिल्कुल कम से कम एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में जबरदस्त basic plus foundation plus advance छह महीने का बैच होगा, एक महीने नहीं एक साल तक लगातार पढ़ते रहो, कोई चार्ज नहीं। दो हजार रुपया में एक साल तक, एक साल तक। और ज़रूरत पड़े तो डीएसएल के सारे किताब मंगाओ, पाँच साल से लेकर अस्सी साल तक कोई बच्चा पढ़ सकता है, टेंशन मुक्त काम कर सकता है। एक ट्रैक है फास्ट ट्रैक 0.2 बैच है, English फाउंडेशन हर एग्ज़ाम के लिए है, एसएससी के लिए, सीपीओ के लिए, यूपीएससी के लिए। फेसबुक, इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम पे वीडियो डालते रहते हैं। इंस्टाग्राम पे डांस अच्छा होगा, Dharmendra Sir क्लास देखिए। टेलीग्राम पे सब डलवा दूँगा वीडियो, इसको देखिए, टेलीग्राम फॉलो करिए। ये है बाईस किताब, सॉरी पंद्रह बारह किताब, ये बारह बुक आपको मिलता है, कंप्लीट बुक मिलता है डीएसएल का। ये सारा किताब कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ़ मिलेगा डीएसएल में। डीएसएल प्लस अमेजॉन, ये दो जगह Dharmendra Sir की बुक है। आपको किताब नहीं मिलता, आप चले जाइए अमेजॉन पे, फ्लिपकार्ट पे, Dharmendra Sir डालिए, डीएसएल डालिए, मेरा फोटो लगा होगा वो डालिए, और नहीं तो डीएसएल में कॉल करिए, यह किताब फ्री डिलीवरी है, आपके घर पहुँचा दिया जाएगा, घर पहुँचा दिया जाएगा। कोई भी लाइफ में दिक्कत चल रहा हो, परेशानी चल रहा हो, English से संबंधित कोई दिक्कत हो, तो ये नंबर दिया गया है, इस पर व्हाट्सअप करो। जब तक स्टाफ फोन नहीं उठाता है तब तक कॉल करते रहो, डरो मत, मैं हूँ तुम्हारे साथ। एडमिशन लेकर छोड़ो, ऐप पे जाओ, क्रांतिकारी ऐप पे जाओ, अचीवर ऐप पे जाओ, ऐप के माध्यम से भी एडमिशन हो जाता है। आपका एक रुपया भी वेस्ट नहीं जाने दूँगा, English सिखाकर छोड़ूँगा, क्योंकि Dharmendra Sir is back. English दिमाग में डाल दूँगा, बेसिक से, जीरो से बचकर नहीं जाओगे, सीख कर जाओगे, ये मेरा वादा है, गारंटी है। डरना नहीं, डीएसएल है, Dharmendra Sir है तो English है, ठीक है। तो ये सारा चीज फोन नंबर मेरे ही हैं, कभी भी कॉल करो, सिखा दिया जाएगा, करवा दिया जाएगा, ठीक है। सारे बच्चे एक बार फिर से Dharmendra Sir के लिए, डीएसएल के लिए सारे बच्चे हैं। मैं Dharmendra Sir वादा करता हूँ, पूरे हिंदुस्तान में क्रांति फैला रहा हूँ आपके माध्यम से, लेकिन मैं एक को जगाता हूँ, आप दस को जगाइए, मैं दस जगाता हूँ, आप सौ जगाइए, मैं सौ जगाता हूँ, आप हजार, मैं हजारों करता हूँ, आप दस हजार, मैं लाखों करता हूँ, आप करोड़ों को जगाइए। English सिखाइए लोगों को, क्योंकि English की जरूरत है, बेसिक की जरूरत है, रटने की नहीं कि यहाँ आओ, कम हेयर, वहाँ जाओ, गो देयर, ये काम करो, do it, वह काम करो, do that. रट करके अंग्रेजी नहीं आएगा। English सीखना है, कॉन्सेप्ट सीखो, जड़ सीखो, English आ जाएगा। वो काम मेरा है सिखाने का, मैं सिखाऊँगा, मैं पढ़ाऊँगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। कल मिलते हैं फिर से एक बार सुबह साढ़े नौ बजे। कल कितने मिलूँगा? नाइन थर्टी। नाइन थर्टी में सोए मत रहना, जग जाना मेरे दोस्त। नॉक नॉक, खट खट, कब आओगा? सुबह साढ़े नौ बजे। कब? कल। इंतजार करना मेरा, पूरा पढ़ाऊँगा, पार्ट्स ऑफ स्पीच याद रहेगा। कल मिलते हैं फिर। Thank you very much, bye bye.